Hello friends, Radhe Radhe, good evening. और बताइए दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे और मैं भी बहुत ही अच्छी हूँ। तो आज है फ्राइडे, तो ये फ्राइडे का ब्लॉग है और मैं इवनिंग के टाइम से ही मेरा जो ब्लॉग है वो मैं स्टार्ट कर रही हूँ। तो इवनिंग के टाइम में मैं यहाँ पे कर रही हूँ पूजा और मेरे साथ साथ बाबू भी पूजा करने लग गया था। और आज फ्राइडे है तो बाज़ार वाला दिन है, तो मैं चली गई थी बाज़ार लाने। तो सब्ज़ी ले आने के बाद थोड़ा सा जो है यहाँ पे हाथ मुँह धो के मैंने पूजा कर ली है और बाबू भी यहाँ पे देखिए पूजा कर रहा है, क्योंकि ना उसे ना पूजा पाठ में बहुत ही ज़्यादा मन है, बहुत अच्छा लगता है जब भी मैं पूजा करती हूँ। घर पे होता है तो वो भी मेरे साथ पूजा करने में लग जाता है। उसके बाद जो है पूजा करने के बाद बाबू कह रहे हैं मम्मी कुछ खाना है, तो बाज़ार से मैं लेके आई थी आज भुट्टा। तो मैं सोच रही हूँ कि भुट्टा सेक दूँ, तो फ्रिज में से मैंने निकाल लिया है भुट्टा। और यहाँ पे मैं सोच रही हूँ कैसे क्या करूँ, कैसे सेट करूँ ताकि सारे जो भुट्टा है एक ही साथ सेक जाए। और ठंडा होने के बाद ना अच्छा नहीं लगता है भुट्टा जो है, सेकने के बाद गरम गरम ही खाना अच्छा लगता है। तो मैं सोच रही थी कि कैसे मतलब कैसे सेट करूँ तो एक ही बार में सारे भुट्टा जो है सेक जाएँ, लेकिन नहीं, ऐसे नहीं हो पाएगा, भुट्टा नहीं सीखेगा अच्छी तरीके से। तो मैंने पहले दो रख दिया है, उसके बाद एक और मैं सेक लूँगी, तीन लोगों के लिए तीन। और ये जो ना बिल्कुल नरम जो है ना भुट्टा है, टाइट नहीं है। नरम भुट्टा खाने में अच्छा लगता है, क्योंकि टाइट वाला जो है ना बड़ा बड़ा भुट्टा वो ना खाते खाते दांत में <laughs> दर्द होने लगते हैं। नरम भुट्टा जो है ये नुकसान भी नहीं देता है, बच्चों को भी नुकसान नहीं देता है। और क्योंकि जब खांसी होती है तब जब बड़े बड़े भुट्टा खाओगे उसमें खांसी बढ़ जाती है। और मौसम थोड़ा सा ख़राब है और बारिश के मौसम में ही जब भुट्टा खाने का मज़ा आता है। और वैसे तो मौसम उतना ठंडा नहीं है, लेकिन फिर भी भुट्टा जो है मुझे बहुत पसंद है। तो यहाँ पे जो है थोड़ा सा दो भुट्टा मैंने सेक लिया, उसके बाद एक ये वाला मैं सेक रही हूँ। और ये ना गैस के चूल्हे से अच्छा जब मिट्टी के चूल्हे में भुट्टा सेका जाए ना उसका टेस्ट और भी अच्छा लगता है। तो मैं लेके आई थी भुट्टा खाने के लिए नींबू, तो नींबू और नमक मिला के जो भुट्टा सेकने के बाद उसके ऊपर से मैं लगा रही हूँ। इसके जो हल हल्का सा खट्टापन, हल्का सा जो है नमकीन पन आएगा इसमें और अच्छा लगता है बहुत ज़्यादा। मुझे नहीं पता है यहाँ पे भुट्टा में नींबू या फिर नमक मिलाया, नमक तो डालते हैं लेकिन नींबू डालते कि नहीं मुझे नहीं पता। लेकिन हमारे वहाँ नींबू और नमक के साथ जो है इसके ऊपर से घिस के उसके बाद सर्व किया जाता है भुट्टा। और भुट ये वाला भुट्टा ना इतना नरम है कि इतना मीठा सा लग रहा है। और मैं बार बार जो है इसमें नींबू घिस रही थी क्योंकि मुझे खट्टा खट्टा सा पसंद है भुट्टा। उसमें से हल्का खट्टापन, हल्का सा नमकीनपन रहेगा तो ही अच्छा लगता है। और यहाँ पे जो है बाबू खा रहा था, तो हस्बैंड के लिए जो मैंने सेका था अपने हस्बैंड को दे दिया था, हस्बैंड खा के चले गए हैं और यहाँ पे मैं और बाबू खाने लग गई थी। तो खाने के बाद मैं सोच रही हूँ चलो बाबू जब तक टीवी देख रहा है तब तक मैं सब्ज़ी काट लेती हूँ। आज हस्बैंड जब भी बाज़ार जाते हैं ना, मूली के सारे पत्ते पत्ते ले आते हैं। ये मूली नहीं लाते हैं, लेकिन मूली मूली की सब्ज़ी मुझे बहुत पसंद है। लेकिन इसलिए मैं आज बाज़ार गई थी, मैं खुद लेके आई हूँ। जो पत्ते मूली दोनों एक साथ होते हैं ना कि सागो खाया जाता है, मूली भी मूली की सब्ज़ी भी आप बना सकते हो। ऐसे वाले साग मैं लेके आई थी और मूली यहाँ पे मैंने काट ली अलग से और साग रख दिया है फ्रिज में क्योंकि कल बनाऊँगी मूली की साग। और यहाँ पे जो है सारे मूली जो है छोटे छोटे पीस में मैं छील के काट के तैयार कर लेती हूँ रात में डिनर में बनाने के लिए। और साथ में एक आलू भी काट लूँगी, एक आलू नहीं, एक आलू से आधे आलू मैं काट के तैयार कर लूँगी। और बस हम दोनों के लिए ही बनाना है, मतलब मैं और बाबू। मेरे हस्बैंड रात में डिनर नहीं करेंगे, कह रहे थे उनके लिए मतलब करेंगे, लेकिन उनके लिए सब्ज़ी दोपहर में मैंने जो सब्ज़ी बनाई थी वो सब्ज़ी रखी है, तो उनके लिए सब्ज़ी बनाना नहीं पड़ेगा। वो कह रहे थे कि मूली की सब्ज़ी हम नहीं खाएंगे, तुम लोग खाओ तो अपने लिए बना लो, मेरे लिए तो दोपहर की जो सब्ज़ी है वो रखी है, हम उसी से खा लेंगे। हमने कहा सही। तो मैंने सब्ज़ी काट के मसाला पीस के सब कुछ तैयार करके रख के फिर मैं आ गई बेडरूम में। और यहाँ पे बाबू का जो है पढ़ाई वो यहाँ पे मैं करा रही हूँ। होमवर्क बाबू का हो चुका है, अब जो है उसका पढ़ाई मैं यहाँ पे करा रही हूँ। कितना भी मुझे काम हो, कितना भी घर में काम का प्रेशर हो, फिर भी मैं उसमें से ना टाइम निकालती हूँ ताकि मैं बाबू को पढ़ा पाऊँ। क्योंकि ना अभी भी मैंने ट्यूशन टीचर नहीं रखा है तो मुझे सब कुछ करना पड़ता है। अगर मैं लापरवाही कर दूँगी कि आज मैं काम कर रही हूँ, छोड़ो कल पढ़ा दूँगी, लेकिन इसमें से जो है ना बच्चों का ध्यान है पढ़ाई से हट जाता है। और बाबू का ना पढ़ाई में बहुत ज़्यादा ध्यान है, वो चाहता है कि मम्मी वो पढ़ाई करे। और कभी कभार तो ऐसा होता है हम काम करते हैं, वो अपने आप ही बुक्स वगैरह लेके बैठ जाता है पढ़ाई करने। तो ये जो टाइम है ना, ये पढ़ाई लिखाई का टाइम है टाइम है, खेलने का टाइम है। अभी अगर बच्चों को बच्चों को अगर पढ़ाई में इंटरेस्ट नहीं होगा ना तो आगे जाके भी वो इंटरेस्ट नहीं दिखाएंगे, उन्हें अच्छा नहीं लगेगा पढ़ने, पढ़ना लिखना। तो अभी से जो है इंटरेस्ट इन, इनके अंदर आन, आना चाहिए और फिर लाना चाहिए कि चलो पढ़ाई करो। और ऐसे ऐसे ना बच्चा पढ़ना भी चाहता है, जब छोटे पे से उनका अगर इंटरेस्ट आ जाए पढ़ाई में तो उन्हें कोई रोक नहीं सकता है ना। तो बाबू को पढ़ाने के बाद फिर मैं आ गई थी किचन में। अब मैं बनाऊंगी डिनर। तो सबसे पहले जो है मैंने ना मूली को थोड़ा सा बॉईल कर लिया, क्योंकि ना इस टाइम की जो मूली है ना, क्योंकि अभी तक ठंडा मतलब मौसम नहीं हुआ है, तो मूली में ना हल्का सा महक आती है और ठंड के टाइम में भी मैं थोड़ा सा बॉईल कर लेती हूँ इसमें, क्योंकि इसमें मूली का जो स्मेल है ना वो बॉईल ना करो तो बहुत ज़्यादा स्मेल आती है सब्ज़ी से, जो कि मुझे पसंद नहीं है। तो इसीलिए उसका जो पानी है वो मैंने वो मतलब बॉयल करके पानी को मैंने फेंक दिया है। उसके बाद सब्ज़ी में मतलब तेल में मैंने जीरा तेज़पत्ती फ्राई करके उसके बाद मूली हल्का सा फ्राई कर लिया था। और यहाँ पे मैंने आ, हरी मिर्च, अदरक, जीरा का पेस्ट, नमक, हल्दी ऐड कर दिया है और हल्का सा जो है लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है कलर के लिए। और मैंने बस दो हरी मिर्च ऐड किया है, फिर भी ना बहुत ज़्यादा तीखी बन गई थी सब्ज़ी। तो यहाँ पे देखिए मसालों के साथ मूली को मैंने अच्छे से फ्राई कर लिया है। अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ पानी। तो यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा ही पानी मैं ऐड कर रही हूँ क्योंकि मूली को अच्छे से बॉईल कर लेना है। तो ग्रेवी को गाढ़ी करने के लिए मैंने ऐड किया है बेसन, जो कि मैंने बेसन को ना पहले ही ड्राई रोस्ट करके मैं रख देती हूँ क्योंकि कोई कोई सब्ज़ी ऐसा होता है उसमें से हल्का सा बेसन का जो घोल ऐड कर दो थोड़ा सा ही तो उसका जो ग्रेवी बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो जाती है, आपको कुछ ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो इसीलिए तो लास्ट में मैंने धनिया पत्ता हल्का सा मतलब थोड़ा सा ही बेसन का घोल ऐड कर दिया था और हमारी सब्ज़ी बन गई थी। और उसके बाद बाबू के लिए मैंने खाना परोस दिया है, क्योंकि उसे बहुत ज़्यादा भूख लग गई थी, खाना परोस दिया था। और यहाँ पे जो है सब्ज़ी वो मैं निकाल लेती हूँ एक कटोरी में, मतलब सब्ज़ी बनने के बाद ही बाबू के लिए मैंने खाना परोस के दे दिया, वो खा रहा है। और यहाँ पे जो है सब्ज़ी भी बन गई थी, तो सब्ज़ी मैंने एक कटोरी में निकाल लिया है। और साथ ही साथ जो ओवन का झीक है ना, ये भी मैं निकाल लेती हूँ क्लीन करने के लिए। और उसके बाद बाबू को डिनर कराने के बाद उसे मैंने सुला दिया है। और जब तक हस्बैंड नहीं आते हैं, जो छोटा मोटा किचन का काम है ये पहले मैं कर लेती हूँ, ये डिब्बे वगैरह ये सब कुछ मैं सेट कर लेती हूँ। उसके बाद हस्बैंड आ जाएंगे, उसके बाद करेंगे हम लोग रात का डिनर। तो चलिए ये सब कुछ मैं अच्छे से क्लीन कर लेती हूँ। तो अभी फ्रेंड्स रात के जो है साढ़े दस बजे का टाइम है, हम लोग रात का डिनर वगैरह सब कुछ कर चुके हैं। और बाबू तो ऐसे ही साढ़े आठ बजे करीब सो गया था हम डिनर करके। और उसके बाद डिनर हम लोग डिनर करने के बाद मैं आ गई थी किचन में। और यहाँ पे आने के बाद मैं सबसे पहले अपने ओवन को क्लीन कर रही हूँ कर रही हूँ। और कल है सैटरडे, कल है सैटरडे और सैटरडे को हम लोग प्याज लहसुन की बनी हुई सब्ज़ी नहीं खाते। और दोपहर में ना मैं प्याज लहसुन से सब्ज़ी बनाया था। और वैसे भी रोज़ मैं ओवन क्लीन करती हूँ, लेकिन आज जो है डीप क्लीन करना ज़रूरी होता है, क्योंकि आप दूसरे दिन अगर वेज खाती हो, मतलब प्याज बिना प्याज लहसुन की सब्ज़ी खाते हो, तो उसी ओवन में खाना बनाना मुझे अच्छा नहीं लगता है। रोज़ तो मैं क्लीन करती हूँ। और संडे मतलब सैटरडे और मंगलवार को ना मैं ध्यान मतलब अच्छे से क्लीन करती हूँ। मतलब ऐसा नहीं है कि आ, चलो छोड़ दो लंच के बाद में, मतलब लंच बनाने के बाद क्लीन कर लूँगी, लेकिन लेकिन नहीं, मॉर्निंग में खाना बनाने से पहले ही मैं क्लीन कर लेती हूँ, क्योंकि <clears throat> उस दिन हम लोग प्याज लहसुन की बनी हुई सब्ज़ी खाते ही नहीं है। और यहाँ पे ओवन क्लीन करने के बाद जितने भी सारे बर्तन हैं वो लेके मैं बैठ गई हूँ। और थोड़े से ना मूली की सब्ज़ी बच गया था, क्योंकि ना थोड़ा सा हम दोनों के हिसाब से ज़्यादा ही बन गया था तो वो सब्ज़ी है, वो सब्ज़ी मैंने रख दिया फ्रिज में। और चावल भी बच गया था तो मैंने चावल का भगोना ऐसे ही रखने दिया। वो अभी क्लीन नहीं करूँगी, सुबह क्लीन कर लूँगी, क्योंकि ना मुझे पहले पता नहीं था, अब ना सब लोग ये कहते हैं कि रात में जो चावल का भगोना है वो क्लीन करना नहीं चाहिए, क्योंकि आप जिस पतीले में, जिस भगोने में चावल बनाते हो, चावल लक्ष्मी का रूप है, अगर वो रात में आप क्लीन करते हो, ये कहते हैं, ये कहा जाता है कि लक्ष्मी नहीं आती है घर में, इसलिए ना आज मैं नहीं धो रही हूँ। और जितने भी सारे बर्तन हैं, सारे बर्तन अभी मैं क्लीन कर रही हूँ। और मेरे माथे के साइड में देखिए छतरी है, क्योंकि ना ये छतरी जब बारिश शुरू हुई थी ना उस टाइम मैंने निकाला था और पानी में भीगी हुई थी तो मैंने यहाँ पे लटका दिया। और रोज़ बर्तन धोने के टाइम में मैं ये सोचती हूँ कि मैं हटा दूँगी और रोज़ ही मैं भूल जाती हूँ। और यहाँ पे देखिए सारे बर्तन मैं एक एक करके <laughs> क्लीन कर लेती हूँ। और आज मुझे ये छतरी हटाना ही है कि मैं भूल जाती हूँ, है ना। तो सुबह से मतलब सुबह से मैं काम, एक काम के बाद एक काम करती जा रही हूँ। और अभी बिल्कुल मेरे लिटरली पैर में, हाथ में दर्द होने लगा है, मेरा हाथ पैर चल नहीं रहा है, ऐसा लग रहा है कि बैठ जाओ चुपचाप और ऐसे लेट जाओ। फिर भी मैं जो है ज़बरदस्ती बर्तन धो रही हूँ क्योंकि सुबह सुबह बाबू इसको स्कूल भी भेजना है, उस टाइम उठ के बर्तन धोना बहुत मुश्किल हो जाती है, मैं नहीं कर पाती हूँ। तो इसलिए रात में ये सब काम करके रखना ही बेहतर है। तो कितनी भी परेशानी हो, कितनी भी <laughs> तकलीफ़ हो। और यहाँ पे मेरा night routine आज ख़त्म होता है। मैंने इवनिंग और मेरा night routine आप लोगों के साथ आज शेयर करा है। कैसा लगा आज का ब्लॉग प्लीज़ कमेंट करके आप लोग ज़रूर बताना। फिर मिलेंगे नए किसी ब्लॉग के साथ, तब तक टाटा बाय बाय, अपना ख्याल रखिएगा, गुड नाइट।